Bigg Boss 16 से जुड़ा एक प्रोमो वीडियो सोशल मीडिया पे जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें फहमान खान घर में एंट्री करते हुए नजर आए हैं। उन्हें देखते ही सुंबुल ने न केवल दौड़कर उन्हें गले लगा लिया, बल्कि फूट फूट कर उनसे रोने भी लग गई। सलमान खान का धमाकेदार शो Bigg Boss 16 इन दिनों खूब चर्चा में बना हुआ है। यूं तो हर कंटेस्टेंट अपनी गेम बखूबी खेल रहा है, लेकिन सुंबुल तौकीर खान, टीना दत्ता और शालीन भनोट का मामला कुछ ज्यादा ही तुल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। Bigg Boss 16 के प्रोमो वीडियो में भी दिखाया गया कि शालीन भनोट सुंबुल पर भड़कते हुए नजर आए हैं। वेल, इतना ही नहीं बल्कि उन्होंने सुंबुल के सामने हिंसक व्यवहार भी किया है। दूसरी तरफ बिग बॉस ने ऐलान किया कि घर में नए शख्स की एंट्री हो रही है और वो शख्स कोई और नहीं बल्कि सुंबुल तौकीर खान के को स्टार फहमान खान है। उनसे जुड़ी वीडियो ने सोशल मीडिया पर खलबली ही मचा दी है, क्योंकि फैंस इस बात पर यकीन ही नहीं कर पा रहे हैं कि फहमान ने बतौर वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट बनकर एंट्री ली है। Bigg Boss 16 के प्रोमो वीडियो में दिखाया गया कि शालीन भनोट सुंबुल तौकीर खान पर भड़क जाते हैं और सामने रखी मेज पर लात मार देते हैं। वहीं टीना दत्ता चीखते चिल्लाते हुए कैमरे में जाती हैं और जोर जोर से कहती है कि मेरा करियर पर सवाल उठाया जा रहा है। दूसरी तरफ सुंबुल तौकीर खान फूट फूट कर रोने लग जाती है। इसी बीच Bigg Boss 16 ऐलान करते हैं कि घर में एक नए शख्स का यानी इस सीजन का पहला वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट की एंट्री होने जा रही है। बता दें कि बिग बॉस के इस ऐलान के बाद घर में फहमान खान की एंट्री होती है, जिसे देखकर सुंबुल तौकीर खान काफी भावुक हो जाती हैं और तुरंत उन्हें गले लगा लेती हैं। सुंबुल रोते हुए फहमान से कहती है, तू तो नहीं आने वाला था। वहीं फहमान भी जवाब देते हैं, मुझे लगा कि मेरी तुझे मेरी जरूरत है। इसके जवाब में सुंबुल कहती है, आई लव यू फहमान, अब ये आ गया है ना, मुझे कुछ और नहीं चाहिए। वेल, एंटरटेनमेंट से भरपूर Bigg Boss 16 में भले ही फहमान की एंट्री हो चुकी हो, लेकिन फैंस का अनुमान है कि वो केवल अपने अपकमिंग शो धर्मपत्नी के प्रमोशन के लिए वहां आए हैं। वेल, इतना ही नहीं बल्कि कई फैंस का ये भी मानना है कि बिग बॉस ने झूठ बोलकर केवल टीआरपी के लिए फहमान की एंट्री करवाई है और वो कुछ ही पल में घर से वापस चले जाएंगे। अब देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है कि क्या फहमान घर में बतौर वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट आते हैं या फिर वो अपनी शो को प्रमोट करने के लिए यहाँ पर आए हैं, और फहमान के आने के बाद वो सुंबुल तौकीर खान को क्या नसीहत देते हैं और सुंबुल खान क्या उस नसीहत को लेकर आगे चल पाती हैं या फिर नहीं, ये तो आने वाले एपिसोड में ही पता चल पाएगा। वैसे बता दें कि बीते कई दिनों से सुंबुल तौकीर खान काफी सुर्खियां बटोर रही हैं। वहीं बीते वीकेंड के वॉर में सुंबुल तौकीर खान की फोन पर उनके पापा से बात करवाई गई, जहां पर उनके पापा ने शालीन और टीना को लेकर कई बुरा भला कहा, जिसके बाद सोशल मीडिया पर सुंबुल तौकीर खान और उनके पिता को काफी ट्रोल किया गया। वही बता दें कि बीते दिन टीना दत्ता की मां ने भी सुंबुल तौकीर खान के पापा पर कई तीखे सवाल के निशाने साधे थे और उन्हें जमकर लताड़ा भी था, जिसके बाद सुंबुल तौकीर खान के पिता ने टीना दत्ता और शालीन भनोट के पेरेंट्स से माफी मांगी है। अब वाकई देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है कि फहमान के आने के बाद सुंबुल क्या अपना गेम बदल देगी या फिर वो वापस से वैसे ही खेलेगी। वेल, इसको लेकर क्या है आपकी राय, कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।